हेलो एवरीवन, तो SSC stenographer 2022 का आंसर किया गया है, काफ़ी जल्दी आंसर किया गया है। तो इसके रिगार्डिंग आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि प्लीज़ हमारे सर्वे में ज़रूर पार्टिसिपेट करिएगा ताकि एक्सपेक्टेड कट ऑफ का प्रिडिक्शन हो सके, थोड़ा आपको एक अंदाज़ा मिल सके कि एक्सपेक्टेड कितना कट ऑफ जाएगा। हालांकि इसका रिजल्ट भी जल्दी आ जाएगा, चिंता मत करिए, लेकिन फिर भी एक अगर आप आइडिया लेना चाहते हैं, क्योंकि बहुत बड़ा बम फोड़ दिया SSC ने, skill test का जो डेट है वो रिलीज़ हो गया है। तो आंसर की देखने के लिए आपको क्या करना है कि आपको पिन कमेंट में एक लिंक मिलेगा, लिंक में आप जाएंगे, सीधे लिंक पे क्लिक करना है और अपना डिटेल्स भरना है, यानी कि रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ शायद पूछता है या कुछ भी है, जो आप जाएंगे आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि वो क्या पूछ रहा है। वहाँ पे आप डालेंगे तो आपको एक लिंक खुलेगा, उसके अंदर आप PDF भी जनरेट कर सकते हैं। तो आप PDF जनरेट करके अपने रेफरेंस के लिए सबसे पहले रख लेंगे, क्योंकि ये जो लिंक है ये लिमिटेड टाइम के लिए ओपन होता है। तो ये PDF आप जनरेट कर लेंगे। इसमें क्या होगा, कौन सा क्वेश्चन आपने सही किया है, उसका जो सही ऑप्शन है और आपने जो ऑप्शन चूज किया था दोनों आपको मिलेगा। इससे आप कंपेयर कर सकते हैं। अगर आप लोग जल्दी चेक करना चाहते हैं तो जल्दी चेक करने के लिए एक कोड है, ठीक है, उस कोड का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं ताकि एक सेकंड के अंदर आपको पता चल जाए, आपका मार्क्स कैलकुलेट होकर के आ जाएगा। वो कोड आपको कहाँ मिलेगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। डिस्क्रिप्शन से आपको वो सीधा कोड आपको कॉपी कर लेना है अगर आप लैपटॉप में यूज़ कर रहे हैं। और कोई भी ब्राउजर जाएंगे आप, मोजिला फायरफॉक्स या फिर गूगल क्रोम में, जिस पेज में ध्यान रखिएगा आपका जो कोड खुला हुआ है आपका आंसर की, उस पेज में पहुंचकर आपको कंट्रोल के साथ, ये कंट्रोल जो की होता है आपके कीबोर्ड पे, कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबाइएगा, कंट्रोल के साथ शिफ्ट और उसके साथ आई दबाएंगे, कंट्रोल शिफ्ट आई, ये तीनों बटन एक साथ दबाएंगे तो आपका क्या ओपन होगा, कॉन्सोल ओपन हो जाएगा ब्राउजर में। तो उस ब्राउजर के कॉन्सोल में आप कोड को एक साथ पेस्ट कर जाइए, कोई उसमें चेंज नहीं करना, आपको कैलकुलेट करके आपका पॉजिटिव मार्क्स से नेगेटिव मार्क्स को घटा करके आपका एग्जैक्ट स्कोर आपको दे देगा। और अगर ये सब चीज़ें आपको ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रही है तो सिंपल PDF खोल के आप कैलकुलेट कर लीजिए। सही क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स मिलते हैं और गलत करने के लिए 0.25 मार्क्स काट लिए जाते हैं। तो इससे आप कैलकुलेट करके पता लगा लीजिए कि कितना मार्क्स आ रहा है और हमारे सर्वे में ज़रूर पार्टिसिपेट कर लीजिएगा ताकि आपको एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ का आइडिया मिल सके। प्लीज़ हमें ज़्यादा से ज़्यादा डेटा दीजिए ताकि हम लोग एक एक्यूरेट प्रिडिक्शन कर सके। बाकी लोग जो बिना सर्वे के कुछ भी आपको बता रहे हैं कि कट ऑफ इतना जाएगा, वो लोग बिल्कुल आपके साथ आपको मिसगाइड कर रहे हैं, तो उनके फंसने से अच्छा है कि प्लीज़ हमें एक अच्छा सर्वे का डेटा दीजिए। दूसरी बात, स्टेनो एस्पिरेंट्स का बहुत बड़ा कंफ्यूजन हो चुका है, क्योंकि आपको पता होगा 15 फरवरी के आसपास, अगर मैं मुझे ठीक से याद आ रहा है तो skill test का डेट भी अनाउंस हो गया। तो 15 फरवरी और 16 फरवरी को skill test होगा। तो इसमें जो एक्सपीरियंस प्लेयर है उनको क्या करना चाहिए, जो नए एस्पिरेंट्स हैं जिनको कुछ नॉलेज है स्टेनो के skill test का उनको क्या करना चाहिए, जिनका जीरो लेवल है skill test में उनको क्या करना चाहिए, और आगे ओवरऑल क्या मूव रहना चाहिए आपका। देखो, जो भी एक्सपीरियंस प्लेयर्स है, एक्सपीरियंस प्लेयर मतलब जिनका ऑलरेडी 80 वर्ड्स पर मिनट क्रॉस हो चुका है और शायद उन्होंने पिछले बार एग्जाम भी दिया होगा, इस बार मार्क्स इंप्रूव कर रहे होंगे या कुछ भी, तो उनको तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। क्योंकि जो लोग भी अच्छे से तैयारी नहीं कर पाए होंगे वो लोग अब डीमोरलाइज हो जाएंगे और डिगमिगा के अब skill test देने वो लोग नहीं जा रहे। जो नए एस्पिरेंट्स हैं जिनको थोड़ा नॉलेज है, थोड़ा नॉलेज मतलब कि वो लोग बेसिक चीज़ें सीख चुके हैं, बस उनको थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है और उनको कॉन्फिडेंस है कि अगले ढाई महीने में वो 80 वर्ड्स पर मिनट मिनिमम छू सकते हैं। अगर उनको ये कॉन्फिडेंस है तो उनको अच्छे से तैयारी करनी चाहिए, लेकिन आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा क्योंकि समय बहुत कम है, ढाई महीना काफ़ी कम टाइम होता है। लेकिन आपके लिए एक अच्छी बात यह है कि अब कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाएगी, मतलब जो भी कट ऑफ जाएगी, मतलब सपोज मैं एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूँ कि मान लो ग्रेड डी की कट ऑफ वन होती है, ठीक है, ये जस्ट एज एन एग्जाम्पल है, तो इसके ज़्यादा ऊपर फाइनल कट ऑफ जंप नहीं करेगी। आपको पता होगा फाइनल कट ऑफ जंप होकर बहुत ऊपर चली जाती है, लेकिन इस बार फाइनल कट ऑफ ज़्यादा जंप नहीं होगा क्योंकि जो भी ऐसे लोग होंगे जिनको skill test नहीं आता अब उनका खेल खत्म है, ठीक है। ऐसे लोग जिनका जीरो लेवल है skill test में, उनको तैयारी करके कोई फायदा नहीं है, ढाई महीने में सीखना नामुमकिन है, ठीक है। प्लेनली मैं बोल रहा हूँ, जो भी आपको सिखा रहा है, आपके साथ कोर्स वगैरह बेच रहा है या कुछ भी कर रहा है, आपको सिंपली मिसगाइड कर रहा है, ढाई महीने में आप जीरो लेवल से skill test नहीं सीख सकते, इंपॉसिबल है, ठीक है। इसमें कुछ मैं ये नहीं बोलूँगा कि थोड़ा ज़्यादा एफर्ट डालोगे, कुछ भी करोगे, दिन भर सीखोगे, सोना छोड़ दोगे, तब भी आप नहीं सीख सकते। जीरो लेवल से skill test का तैयारी अभी नहीं हो सकता क्योंकि एट्टी वर्ड्स पर मिनट आपको लाना है ढाई महीने में। इसलिए ऐसे लोग जिनका जीरो लेवल है, जो लोग कभी भी skill test का तैयारी नहीं किए, कुछ भी नहीं आता उनको skill test के बारे में, वैसे लोग अपने मन से विचार निकाल दें कि आपको skill test का तैयारी करना है। तो वैसे लोगों के लिए क्या करना चाहिए, बेस्ट मूव क्या होगा? बेस्ट मूव ये होगा कि आप या तो नेक्स्ट स्टेनो का वेट कर लो, जो कि कब होगा बिल्कुल अनसर्टेनिटी है इसके ऊपर, ये मत पूछना नेक्स्ट स्टेनो कब आएगा, कोई नहीं जानता है, क्योंकि अभी इस साल का स्टेनो का साइकिल कंप्लीट हुआ, मैक्सिमम वैकेंसीज इसमें डाल दी गई हैं, तो अगला स्टेनो अगर आएगा भी तो बहुत या तो वैकेंसीज कम रहेंगी या तो बहुत लेट से आएगा, इसलिए उस, उसका वेट करना है तो कर सकते हो, आपकी मर्जी अगर आपके पास समय है। अदरवाइज आपके लिए बेस्ट मूव मेरे अकॉर्डिंग यही रहेगा कि जो सी एच एस एल का एग्जाम होने वाला है, जिसका 6 दिसंबर को नोटिफिकेशन प्लान है आने का, उसके ऊपर फोकस करो। थोड़ा सा मैथ्स है मैं समझ सकता हूँ, लेकिन सी एच एस एल में भी पैटर्न चेंज एक्सपेक्टेड है, तो जो मैथ्स का डोमिनेशन होता था वो डोमिनेशन यहाँ पे थोड़ा कम होगा, तो इस तरह की चीज़ें आने की उम्मीद है। तो सी एच एस एल की आप तैयारी कर सकते हो, अगर थोड़ा मैथ्स सीखना चाहते हो तो सीख सकते हो। अदरवाइज अगर आप बिल्कुल आपका वो वाला माइंडसेट है कि आप मैथ्स सीख ही नहीं सकते तो सी जी एल के पीछे तो खैर जाना ही मत, ठीक है। सी जी एल काफ़ी कम टाइम है, तो सी जी एल में जाके आपका कोई मतलब नहीं अनटिल एंड अनलेस कि आपका मैथ्स थोड़ा भी ठीक है। लेकिन जिन लोगों का मैथ्स वीक है और तो वो लोग सी एच एस एल के लिए ट्राई कर सकते हो। C H S L is a very good option, ठीक है, क्योंकि इसमें भी आप देखो नोटिफिकेशन डिले हुआ है, तो नोटिफिकेशन डिले होने का मतलब सीधा सीधा ये है कि वैकेंसीज में राइज एक्सपेक्टेड है और एग्जाम पैटर्न में चेंज एक्सपेक्टेड है, यानी कि इसमें भी हो सकता है कि टीयर वन क्वालिफाइंग नेचर को हो या इसी तरह का कोई पॉजिटिव चेंज किया जाए, ताकि जो वन साइडेड एडवांटेज मिलता था मैथ्स इंग्लिश वाले लोगों को, उनको थोड़ा वन साइडेड एडवांटेज ना मिले, थोड़ा लेवल प्लेइंग फील्ड बने, इसमें डिस्क्रिप्टिव का खेल भी खत्म किया जाए। और जो भी चीज़ होगा इतना ध्यान रखना कि अगर ये वाला सी एच एस एल आप क्रैक करते हो तो अगले साल आपके हाथ में जॉब रहेगा, क्योंकि रोजगार मेला वाला सीन चल रहा है, सारी चीज़ें फास्ट चल रही है। SSC ने जो काफ़ी प्रोसेस फास्ट किया है आप लोगों ने देखा ही होगा। हालांकि ये वाला जो एक फास्ट हुआ ये आपके फेवर में नहीं गिरा, इन लोगों के फेवर में नहीं गिरा, लेकिन इनके फेवर में गिरा है और इनके फेवर में गिरा है, बहुत ही जल्दी आपके पास जॉब रहेगी। तो इसीलिए जो लोग तैयारी कर सकते हैं बिल्कुल skill test की तैयारी करो। ढाई महीने में जीरो लेवल से तैयारी नहीं होगी तो वैसे लोग तैयारी मत करो, अपना टाइम मत बर्बाद करो, या तो सी एच एस एल में जाओ या तो नेक्स्ट स्टेनो के लिए वेट कर सकते हो तो वेट करो, लेकिन वो अनसर्टेन है। बेस्ट ऑप्शन है कि सी एच एस एल का फॉर्म तो ज़रूर डालना और एग्जाम भी हो सके तो अच्छे से दो। इसलिए मेरी तरफ से आपको यही बोलना रहेगा। और इतना सब बोलने के बाद अगर आपको लगता है कि आपको तैयारी करनी है और आपको जनरल अवेयरनेस का कोर्स लेने का ज़रूरत है तो जनरल अवेयरनेस का कोर्स आपको हमारे ऐप पे मिलेगा। ऐप पे हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ाया है और आपके लिए बहुत ही अच्छा डिस्काउंट का कूपन भी है। कूपन कोड अगर आप ऑफिसर लगाते हो O double F I C E R capital में तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो वहाँ से जाकर के अगर आप जनरल अवेयरनेस का कोर्स लेना चाहते हो जिसमें मैं पढ़ा रहा हूँ और बाकी SSC के दूसरे टॉपर्स का भी वहाँ पे मटेरियल डाला हुआ है, तो उन लोगों से भी अगर आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो। हिंदी इंग्लिश दोनों में लेक्चर्स मिलेंगे, लेकिन लेक्चर का नोट्स हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे, लेकिन जो पढ़ा रहे होंगे वो हिंदी में ही बात करेंगे। तो वीडियो बस यहीं तक था। I hope आपको वीडियो से कुछ यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिला होगा। सर्वे में ज़रूर पार्टिसिपेट करना और सारे तरफ इस सर्वे को फैला दो, क्योंकि अच्छा हम लोग इसमें प्रेडिक्शन करते हैं हर साल, काफ़ी एक्यूरेट बैठता है। तो इस बार भी होपफुली अगर आप लोग डेटा अच्छा देते हो तो एक्यूरेट ही बैठेगा। चलो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कर देना। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।